प्रश्न नम्बर एक, कौन सी लड़की की चूची और गांड बाहर निकर जाती है? आंसर है, जो ज्यादा गांड और चूची मरवाती है. प्रश्न नम्बर दो, पीरियड में करने से लड़की प्रेग्मेंट क्यों हो जाती है? आंसर है, पीरियड के वक्त चूच का मुँख खुला होता है. प्रश्न नम्बर तीम, भावी को कैसे चोदे? आंसर है, भावी को पता कर रंदी की तरह चोदना जाहिए. प्रश्न नम्बर चार, लड़की को लंबा लंड क्यों पसंद होता है? आंसर है, इसलिए क्योंकि लंबा लंड बच्चे दानी तक चला जाता है और चुदने में मजा आता है. प्रश्न नम्बर पांच, लड़के मुठी कब मारते हैं? आंसर है, जब चूत मारने का मन हो. प्रश्न नम्बर 6, किस उम्र की लड़कियों को संभोग करने की ज्यादा एक्छा होती है? आंसर है, तेरा से सोला साल की लड़कियों को. प्रश्न नम्बर 7, लड़किया चुद्वाते वक्त कब खुश नहीं होती है? आंसर है, जब लड़का जल्दी जड़ जाता है. प्रश्न नम्बर 8, संभन्ध बनाते समय लड़किया आह, आह, बेबी आह, आवाज क्यूं करती है? आंसर है, पार्टनर को एहसास कराने के लिए. प्रश्न नम्बर 9, किस पॉजिशन में करने से लड़कियों का दुद्ध बाहर निकलाता है? आंसर है, दोनों टांगों पर जुका कर करने से. प्रश्न नम्बर 10, घूरी बना कर चोगने से क्या होता है? आंसर है, लड़की जल्दी प्रेग्मेंट हो जाती है.